दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि इंस्टागराम की आईडी कैसे बनाई जाती certified हो भी बहुत ही आसान तरीके से अपने smartphone पर तो अगर आपको भी जानना है कि इंस्टागराम की आईडी कैसे बनाई जाती है तो वीडियो के अंतक हमारेसाथ बने रहे और वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर आपने हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बिल को अन कर दीजिए जिससे आपको ट इस्टो और यहां पर आपको सब्सक्राइब में सर्ज करना होगा। यहां पर आप जब इंस्टाग्रश करें तो आपको एक ऐसा लोगो दिखाई देगा ऐसा इंटर रिखाई देगा है यहां आपको अपडेट लिख कर आ रहा है दोस्तो जब आपके डिवाइस में Instagram application डाउनलोड हो जाएगा उसको आप open करेंगे तो आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा यहाँ पर आपको दो option मिलते हैं phone और email दोस्तो यहाँ पर phone और email के दो option मिलते हैं जिससे आपको अच्छा लगे उससे आप email ID बना सकते हैं फिलहाल मैं आज आपको phone number से Instagram ID बनाना सिखाऊंगा तो यहाँ पर डाल दीजे आप अपना number आप अपना number यहाँ पर डाल देंगे उसके बाद आपको करना है next button पर click अब इसके बाद आपके उसी phone number पर एक confirmation code जाएगा जो आपको डालना है जैसे ही आप यहाँ पर confirmation code डालेंगे इसके बाद आपको करना है next आप देखिए यहाँ पर आपसे मांग रहा है full name full name और password तो यहाँ पर आपको डाल देना है अपना full name मैं randomly कोई भी नम डाले दे रहा हूँ तो मैंने डाल दिया अमिद दुवेदी अब इसके बाद आपको एक strong password बनाना है जिसमें कुछ लेटर जो है capital रख दीजेगा और कुछ लेटर जो है small रख दीजेगा और चाहें आप अपना यहाँ पर अपना number भी आप डाल सकते हैं फिलाल मैं यहाँ पर डाले दे रहा हूँ पासवर्ड अब यहाँ पर जब आपका पासवर्ड पढ़ जाएगा तो यहाँ पर आपको दो ओप्सन दिखाए देंगे continue and sink contact continue without sinking contact तो यहाँ पर आप कर दिजिएगा continue without sinking contact और अगर आप यहाँ पर sink contact में कर देंगे तो आपके जितने भी contact होंगे सब आपको आपकी इंस्टाग्राम आईडी पर सो होंगे इसके बाद आपको date of birth मांगी जाएगी तो यहाँ पर randomly कोई भी आप अपनी date of birth डाल सकते हैं फिलाल मैं आपको suggest करूंगा कि आप 18 प्लस ही होने चाहिए अब यहाँ पर जब आपकी date of birth पड़ जाएगी तो यहाँ पर आपको करना है next जैसे ही आप next button पर click करेंगे तो यहाँ पर आपको follow and start sharing photos you can change your username anytime यानि क्या कह रहा है आप अपना username किसी भी समय चेंज कर सकते हैं अब यहाँ पर आपको करना है next button पर click अब दोस्तों जब आप next button पर click करेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाए देगा इसके बाद आपको इसके बटन पर जाना है और यहाँ कर देना है skip अब देखिए दोस्तों आपकी यह ID तयार हो चुकी है अब यहाँ पर अगर यह देखिए आपकी ID तयार हो चुकी है अब यहाँ पर जो इसको भी आपको follow करना है आप follow कर सकते हैं तो देखा दोस्तों Instagram की आइडिया बनाना कितना आसान था और ऐसी नई वीडियोस पाने के लिए अपडेट वीडियोस पाने के लिए आप हमारे चलनलों को सब्सक्राइब कर सकते हैं वीडियो के अंतक बने रहने के लिए आपका धन्यवाद कर दोस्तों